बुद्धुहार को गणपती जी के नाम का हवन हमारे हां करते हैं और जिसमें की हम सबसे पहले कपूर से आग जला देते हैं जो पिसा कपूर है मेरे पास पिसा कपूर में रखती है और ये जो आम की लकडिया है इसको हम इससे हम हवन करते हैं और एक हवन सामागरी आती है हम काफ़ी useless पता ही हटी है कि काफं भागवान का मुख कहते है जो हम डालते हैं समझ लो हमां इसवार तक चली जाती है कि और दोनने नोजाए ञेनश्य और इसके पिछे में एक साइनस एंश है क्या है ? जो यह कपूर है ना , आपको पता हएक। उल भाष्ण हहा। और एक और में प्लाप déjàनग होती है और इसके अदर शब्लीं की दोलिव कर ता complement नेंश्य एंब्ली वह तो भी कृत था था . और कपूर बहुत जादा इंफ्लमेबल होती है इससे बहुत जादा तुरंट आग पकड़ती है तो हम हवन शुरू करने के लिए करते हैं ताकि बाकी सब जो आम की लगड़ी हैं वो भी आग पकड़ लें तो बहुत ही जादा देखो यह सब चीज़े जो होती है इसके पिछे बहुत साइंस है और यह आयरवेदा जड़ी बूटिया इस साइंस और हमारी जो पुराना रिलिजन था वो तो प्रॉपर साइंस बेस था इतना वास्ट नॉलेज है कि मैं बोलना शुरू करूंगी मुझ जितना मुझे पता है मैं बता रही हूं मैं इसलिए करते हैं कि मुझे इसकी इससे बहुत जादा पॉजिटिविटी आती है बहुत ही जादा और इस बहाने कुछ मंत्रों का उचारन हो जाता है मंत्र क्या होते हैं मंत्र हमारी वाइबरेशन होती है और हम मंत्रा जब बोल स्प्रेड करती हैं और मैं आपको बता हूँ कोई कहते हैं ना पूजा भक्ति मंत्र बूलना सब को पता है इन सब चीजें से भगवान करम प्रधान है ना हमारा बैठते हैं, मंत्र उचारन करते हैं, तो यह सब चीजे हमारी mind को बहुत सब खुश करते हैं, क्योंकि जब हम यह सब चीज करते हैं, कुछ अच्छा करते हैं, तो हमारी mind है, वो serotonin release करता है, serotonin क्या करता है, it's called happy hormone, हमारे अंदर एक positivity आ जाते हैं, और हमारी आत्मशक्ती, प्रेयर करना कुछ लोग समझते हैं कि इससे क्या हो जाता है करम करो करम प्रधान है हमारा हर किसी का रिलिजिन ये करता है कि करमा जो है वो रियल धरम है इसको जब हम करते हैं अभी जैसे मैं कर पूट से चला है मैं आम की लपडियां यूज की अब मैं ऐसी तो निखर नहीं जलती एक इसमें इसमें ये श्पारी ना भी डलती है जो कटी हुए रिया हम वह भी डालते हैं कोई बीचीज़ है तो इनके भी लूँचे बहुत बड़ी साइनस है, कि यह जो हर्ब हें, इसमें एक कड़ी तरह की चीजहं, हमlands लगालों है. जैसे यह पूंहें सीमत्तर हिस हुश के जैसा बहुत हिस जब डालोंगी मंत्रों से, तो ये एक बहुती जो fire के अंदर मैंने बता है अगनी हमारे देफताओं का मुख है हम इसमें डालेंगे तो समझो भो हम देफताओं की मुख नहीं हम आहुती देते हैं अपने देफताओं को और प्रे करते हैं सब की world की happiness के लिए और हमारी जो air है वो बहुत ज़्यादा प्योर हो जाती है जैसा कि आज टॉपिक मैंने दिखा था एंवार्मेंट I think हमन करना भी एंवार्मेंट को बहुत ज़्यादा एक कांट्रिबुशन है क्योंकि इससे जो हमारी आसपास की एर है वो बहुत ज़्यादा शुद्ध हो जाती है तो ऐसी च